नमस्कार दोस्तों, आपका स्वागत है आपके YouTube channel Rare Education में। देखिए दोस्तों, आज बात करेंगे आरपीएससी के द्वारा जो फर्स्ट ग्रेड का एग्जाम हुआ था 2019-20 में और वैकेंसी थी 2018 की, तो इससे संबंधित जो smaaj saastra का जो पेपर था फर्स्ट ग्रेड का, smaaj saastra जो सोशोलॉजी जो सब्जेक्ट है उसके कट ऑफ के बारे में यहाँ पे विस्तृत विवेचन इस वीडियो के माध्यम से करेंगे। तो देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो मैं वीडियो लाऊंगा ये वीडियो है वो समस्त पात्रता जांच काउंसलिंग, ये डॉक्यूमेंट्स वेरिफिकेशन के बाद में जो फाइनल कट ऑफ जो मानी गई थी उस बेसिस पे यहाँ पे वीडियो में लाया हूँ दोस्तों। ये फाइनल कट ऑफ है जो आरपीएससी के द्वारा ऑफिशियली मानी गई थी। देखिए smaaj saastra sociology जो सब्जेक्ट है उससे संबंधित जो तैयारी करने वाले स्टूडेंट है वो किस प्रकार से कितनी कट ऑफ के बेसिस पे अपना टारगेट रखे, अपना गोल जो है वो कितनी कट ऑफ को लेकर चले, उस बेसिस पे आपको एनालाइज करना ज़रूरी हो जाता है। क्योंकि जिस किसी की भी तैयारी अगर आप कर रहे हैं, अगर उसके प्रीवियस क्वेश्चन पेपर और कट ऑफ का अगर आपको पता नहीं है तो आपका कुछ नहीं हो सकता। इसलिए आपको सर्वप्रथम कट ऑफ का पता होना चाहिए कि अपना टारगेट ये है और इतना अपने को लेना है, और प्रीवियस क्वेश्चन पेपर में किस टाइप से किस टाइटल से क्वेश्चन आ रहे हैं, ये दोनों अगर चीज़ें कंठस्थ है तो आपका सिलेक्शन कोई नहीं रोक सकता। देखिए यहाँ पे जो फर्स्ट ग्रेड से संबंधित फर्स्ट पेपर होता है, इस फर्स्ट पेपर से संबंधित जितने प्रीवियस क्वेश्चन पेपर आए हैं आज तक के फर्स्ट ग्रेड के, वो मैंने इसी Rare Education चैनल पे प्लेलिस्ट है फर्स्ट ग्रेड आंसर की, उस प्लेलिस्ट में जाके आप देख सकते हैं टोटली जीके के क्वेश्चन जो सारे क्या नाम से मैंने जितने भी प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है वो सारे मैंने वहाँ पे डाल रखे हैं दोस्तों। अब नेक्स्ट जो बात करते हैं यहाँ पे कट ऑफ की, तो देखिए यहाँ पे जनरल कट, जनरल जो कैटेगरी है उसकी कट ऑफ जो है वो 302.82 है। अब देखिए दोस्तों, शिक्षा विभाग में आरपीएससी के द्वारा यहाँ पे एक नया नियमावली निकाली गई है। देखिए दोस्तों, यहाँ पे फर्स्ट पेपर होता है ना और सेकंड पेपर होता है। फर्स्ट ग्रेड में आपको सबको बताया कि दो पेपर होते हैं। फर्स्ट पेपर होता है उसमें 75 क्वेश्चन होते हैं, दो क्वेश्चन दो नंबर के होते हैं प्रत्येक क्वेश्चन, तो टोटल 150 का ये नंबर का ये फर्स्ट पेपर होता है। सेकंड पेपर होता है 150 क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, प्रत्येक क्वेश्चन दो नंबर का होता है। इस प्रकार से 300 टोटल मार्क्स का सेकंड पेपर होता है। टोटल मिला के 450 नंबर हो गए दोनों पेपर के। इस मिला के 450 से कट ऑफ जो है, ये कट ऑफ है वो 450 में से बनी गई है दोस्तों, ठीक है। इसी प्रकार से आरपीएससी के द्वारा एक नया नियम भी निकाला गया है जिसमें फर्स्ट पेपर और सेकंड पेपर, पहले क्या होता था कि जितने भी टीचर्स की वैकेंसी होती थी उसमें क्वालिफाइंग मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स नहीं होते थे, लेकिन आजकल इनमें क्वालिफाइंग मार्क्स कर दिए 40-40% आपको मिनिमम लाना ही पड़ेगा। रिजर्व कैटेगरी के लिए यहाँ पे 35 मार्क्स जो है वो यहाँ पे सेलेक्ट कर रखा है। तो अगर आप जनरल कैटेगरी से हो तो आपको दोनों पेपर में 40-40 मिनिमम मार्क्स लाने पड़ेंगे। पहले ऐसा नहीं था, पहले जिसका सेकंड पेपर बहुत अच्छा था तो अगर 99% ही अगर वो बंदा बना रहा है तो आराम से सिलेक्शन हो जाता है। लेकिन अब की बार अगर कोई बंदा 99% भी सेकंड पेपर बना रहा है, इधर नाइन थर्टी नाइन ही रह गया तो ये एग्जाम से बाहर हो जाएगा वो बंदा। तो इसीलिए यहाँ पे ये दोनों चीज़ आपको ध्यान में रखनी पड़ेगी दोस्तों। अब यहाँ पे तीन सौ दो पॉइंट बयासी कट ऑफ गई है जनरल कैटेगरी की, सोशोलॉजी smaaj saastra की, तो और विडो की गई थी 208.22 कट ऑफ जो है यहाँ पे रही है। अगर इस परसेंटेज निकाली तीन सौ दो पॉइंट बयासी की तो अप्रोक्स सड़सठ अड़सठ कट ऑफ यहाँ पे रही है, sixty seven sixty eight percent approx यहाँ पे कट ऑफ जो है वो देखने के लिए मिली है दोस्तों। और यहाँ पे देखिए अगर आप जनरल से अगर तैयारी कर रहे हैं दोस्तों तो सामान्यतः आपको फर्स्ट पेपर में अगर आप 50 क्वेश्चन सही करते हैं और 102 क्वेश्चन सेकंड पेपर में सही करते हैं तो यहाँ पे 100 अंक तो ये हो गए, 102 के हिसाब से 204 अंक ये हो गए, टोटल 304 अंक हो गए। उसी बेसिस पे 304 अंक यहाँ पे कट ऑफ 302 जा रही है। लेकिन फिर भी अगर आपको 2020 में एग्जाम लगा था, 2022 में कुछ एक कंपटीशन ज़्यादा हुआ होगा, तो यहाँ से आप 10 नंबर ज़्यादा लेके चलिए दोस्तों। तो 302 कट ऑफ गई है तो आपको 312 लेके चलनी पड़ेगी। तो यहाँ पे अगर आप 312 का जादुई आंकड़ा छूते हैं तो यहाँ पे 100 और 4 क्वेश्चन कर दीजिए, 104 क्वेश्चन का अगर आप टारगेट लेंगे तब जाके आपका 12 क्वेश्चन। तो फर्स्ट पेपर में 50 क्वेश्चन और फर्स्ट में सेकंड में 104 क्वेश्चन सही करेंगे तब आपका जीके जनरल से क्या नाम है सोशियोलॉजी सब्जेक्ट से आपका सिलेक्शन श्योर हो पाएगा दोस्तों। ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की बात करें दोस्तों, ईडब्ल्यूएस कैटेगरी की जो कट ऑफ रही थी 291.50, ठीक है। और इसमें अगर परसेंटेज इसकी निकाले तो 64 या अप्रोक्स 65% कट ऑफ इनकी रही है, ठीक है। और ईडब्ल्यूएस में भी वही बात है कि ईडब्ल्यूएस से अगर आप तैयारी करते हैं तो अगर फर्स्ट पेपर में आप 40 क्वेश्चन सही कर देते हैं और 106 क्वेश्चन सही कर देते हैं तो आप सिलेक्शन की दौड़ में हैं दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट जो कैटेगरी है वो एससी कैटेगरी है। एससी कैटेगरी की जो कट ऑफ रही है वो 261.98 नंबर रही है। अगर इसकी परसेंटेज अगर निकाली जाए तो परसेंटेज अप्रोक्स 58 59 के अप्रोक्स राउंड फिगर जाएगी। और अगर एससी कैटेगरी से अगर आप तैयारी भी कर रहे हैं तो देखिए दोस्तों यहाँ पे मिनिमम क्वालिफाइंग मार्क्स जो है वो 27% भी अगर आप फर्स्ट पेपर में करते हैं, ठीक है, और सेकंड पेपर में 104% सही करते हैं तो आपका सिलेक्शन लगभग हो जाएगा, क्योंकि चौवन नंबर तो ये हो गए, 104 मतलब 208 नंबर ये हो गए, 260 और चौवन दो सौ बासठ नंबर हो गए, यहाँ पे कट ऑफ 261 जा रही है। लेकिन फिर भी दस क्वेश्चन, दस परसेंट अगर आप दस नंबर अगर आपको एडवांस में लेके चलने पड़ेंगे तो आपको यहाँ पे 109 क्वेश्चन सही करने होंगे। 109 क्वेश्चन सही करोगे तभी यहाँ पे 200 और बहत्तर कट ऑफ जाएगी आपकी, और दो सौ बहत्तर कट नंबर में क्या नाम से आपको कोई नहीं रोक सकता एससी कैटेगरी से समाजशास्त्री 1st ग्रेड लेक्चरर बनने से, ठीक है। नेक्स्ट कैटेगरी है एसटी कैटेगरी की, जनरल एसटी कैटेगरी की जो है कट ऑफ रही थी 253.29, ठीक है। अगर इसकी परसेंटेज निकाली जाए तो दोस्तों परसेंटेज जो है वो लगभग छप्पन से सत्तावन परसेंट में यहाँ पे ऑल अराउंड जो है यहाँ पे सिलेक्शन हुआ है। और इसमें अगर एसटी कैटेगरी से अगर आप तैयारी कर रहे हैं तो मिनिमम वही बात है कि फर्स्ट पेपर में अगर आप 27 क्वेश्चन भी सही कर देते हैं कम से कम, और सब्जेक्ट आपका अच्छा है 100 क्वेश्चन कर देते हैं 150 क्वेश्चन में, तो आपके 200 नंबर तो ये हो गए, ठीक है, चौवन नंबर ये हो गए, दो सौ चौवन नंबर ये हो गए, ठीक है। अगर आप दस क्वेश्चन, दस परसेंट, दस नंबर अगर एडवांस लेके चलते हो, 105 का टारगेट रखिए तो 105 के हिसाब से यहाँ पे दो सौ।
चौंसठ गई है और कट ऑफ कितनी है दो सौ तिरपन, यहाँ पे कितने आएंगे दो सौ छियासठ। तो यहाँ पे इस प्रकार से 27 और 105 अगर एसटी कैटेगरी से आप सही करते हैं तो दोस्तों फर्स्ट ग्रेड में आपका श्योर जो है वो सिलेक्शन होएगा दोस्तों। अब देखिए दोस्तों नेक्स्ट कैटेगरी की बात करते हैं। देखिए नेक्स्ट कैटेगरी की जो है वो है ओबीसी। ओबीसी जो कैटेगरी है उसकी जो कट ऑफ रही थी दोस्तों वो रही थी two ninety eight point thirty one, ठीक है। तो यहाँ पे जनरली ओबीसी की कट ऑफ दो सौ अट्ठानवे, अगर इसकी परसेंटेज जो निकाले तो परसेंटेज जो निकाले वो अप्रोक्स छियासठ सड़सठ पे इनका सिलेक्शन हो गया था। तो छियासठ सड़सठ की कट ऑफ गई थी। अगर ओबीसी से अगर आप तैयारी कर रहे हैं, फर्स्ट पेपर में अगर आप पचास क्वेश्चन सही करते हैं, सेकंड पेपर में सौ क्वेश्चन सही करते हैं तो यहाँ पे सौ नंबर हो गए, इधर क्या नाम से दो सौ नंबर हो गए, तीन सौ नंबर हो गए। यहाँ पे कट ऑफ कितनी जा रही है दो सौ पचानवे, यहाँ पे अपने कितने बताए तीन सौ। तो सामान्यतः ओबीसी से आप जा सकते हैं जनरली। पाँच सात क्वेश्चन और ले लें तो एक सौ पाँच अगर आप लें तो आपका श्योर सिलेक्शन हो जाएगा दोस्तों, ठीक है। नेक्स्ट जो क्वेश्चन, नेक्स्ट जो कैटेगरी है दोस्तों वो है अपने एमबीसी कैटेगरी। देखिए दोस्तों आपको फर्स्ट जो सेकंड ग्रेड से, वो फर्स्ट ग्रेड में फर्स्ट पेपर जीके वाला है उसके प्रीवियस क्वेश्चन हल करने हैं तो इसी चैनल पर Rare Education पे जो प्लेलिस्ट है उस प्लेलिस्ट में है फर्स्ट ग्रेड आंसर की के नाम से एक प्लेलिस्ट है, उसमें जाइए और टोटल जितने भी फर्स्ट ग्रेड के एग्जाम के जो प्रीवियस क्वेश्चन पेपर है वो मैंने डाल रखे हैं, उनको देखिए किस प्रकार से क्वेश्चन आए हैं वो सारे वहाँ से देखिए, आपको काफ़ी नॉलेज होएगा और आप काफ़ी तरीके से तैयारी कर सकोगे दोस्तों। अब यहाँ पे बात चल रही थी, यहाँ पे ओबीसी की हो गई थी, एमबीसी की, एमबीसी की कट ऑफ थी two seventy three point thirty, ठीक है, दो सौ तिहत्तर पॉइंट तीस कट ऑफ रही है यहाँ पे। और यहाँ पे अगर इसकी दो सौ तिहत्तर की अगर परसेंटेज निकाले तो साठ या इकसठ परसेंट के अप्रोक्स यहाँ पे मामला सलट गया था। और अगर आप यहाँ से तैयारी करें तो फर्स्ट पेपर में आपको चालीस क्वेश्चन सही करते हैं, सेकंड पेपर में अगर सत्तानवे सही कर देते हैं तो अस्सी नंबर तो ये हो गए, सत्तानवे मतलब एक सौ चौरानवे ये हो गए, तो ये टोटल मिला के दो सौ चौहत्तर हो गए। दो सौ चौहत्तर नंबर यहाँ से आने के बाद में टोटली आपका ये सिलेक्शन यहाँ पे जादुई आंकड़ा आप छू जाओगे। लेकिन दस नंबर अगर आपको एडवांस लेके चलना है तो यहाँ पे एक सौ दो क्वेश्चन अगर आप करते हैं तो श्योर आपका सिलेक्शन एमबीसी कैटेगरी से हो सकता है दोस्तों। अब नेक्स्ट क्वेश्चन है एक्स सर्विसमैन की। एक्स सर्विसमैन की जो कट ऑफ रही थी वो एक सौ बयासी पॉइंट सत्रह रही थी और अगर इसकी परसेंटेज निकाली जाए तो अप्रोक्स चालीस से इकतालीस परसेंट में इनका सिलेक्शन हो गया था, ठीक है। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे एमबीसी ओ एक्स सर्विसमैन से सोशोलॉजी से तैयारी करते हैं दोस्तों आप, तो यहाँ पे देखिए अगर आप फर्स्ट पेपर में सत्ताईस मिनिमम मिनिमम जो क्वेश्चन है वो करेंगे और सिक्सटी फाइव क्वेश्चन अगर सेकंड में करेंगे तो आपके चौवन तो वो हो गए, सिक्सटी फाइव के डबल कितने हुए एक सौ तीस, तो दोनों मिला के एक सौ चौरासी हो गए और एक सौ चौरासी में क्या नाम से यहाँ पे एक सौ बयासी कट ऑफ गई है। तो पाँच सात नंबर और एडवांस ले लेते हैं यहाँ पे। अगर आप सत्तर क्वेश्चन कर देते हैं जन फर्स्ट सेकंड में तो आपका श्योर सिलेक्शन ये एक्स सर्विसमैन कैटेगरी से हो जाएगा दोस्तों। फिजिकल हैंडीकैप्ड की बात करें तो यहाँ पे एक सौ अट्ठासी पॉइंट इक्यावन, one eighty eight point fifty one cut off गई है। अगर इसकी परसेंटेज निकालें तो इकतालीस बयालीस में ये मामला सल्ट गया था। और अगर आप फिजिकल हैंडीकैप्ड है और तैयारी कर रहे हैं तो आपको फर्स्ट पेपर में सत्ताईस परसेंट हल करने होंगे। सेकंड में अगर आप अड़सठ क्वेश्चन भी सही कर देते हैं, अड़सठ, तो आपके टोटल एक सौ छत्तीस परसेंट नंबर हो गए, इसमें चौवन नंबर हो गए, चौवन और एक सौ छत्तीस मिलाएंगे तो कितने हो गए एक सौ नब्बे, एक सौ नब्बे यहाँ पे कट ऑफ कितनी जा रही है एक सौ अट्ठासी। इस प्रकार से आप अपने तैयारी को सुनिश्चित कर सकते हैं दोस्तों। अब देखिए दोस्तों, इसमें आपको जो अगर मिनिमम क्वालिफिकेशन की बात करें, मिनिमम मार्क्स की बात करें, तो मैं मिनिमम मार्क्स के बारे में मैं थोड़ा सा यहाँ पे विवेचन बता देता हूँ। मिनिमम मार्क्स का सिस्टम क्या है यहाँ पे। मिनिमम मार्क्स के बारे में सामान्यतः मैंने बताया था कि फर्स्ट पेपर में चालीस परसेंट अंक लाना पड़ेगा, सेकंड पेपर में चालीस अंक परसेंट अंक लाना पड़ेगा। तो सामान्यतः पिचहत्तर क्वेश्चन में से चालीस अंक, चालीस परसेंट अंक लाओगे तो पिचहत्तर का चालीस परसेंट कितना हुआ, वो हो गया तीस। तो तीस क्वेश्चन आपको कंपलसरी करना ही होगा। सेकंड पेपर में डेढ़ सौ में से चालीस परसेंट निकालेंगे तो साठ परसेंट हो गए, तो साठ परसेंट आपको कम से कम करना होगा। अगर इसी की रिजर्व कैटेगरी में पैंतीस पैंतीस निकालना पड़ेगा तो ये उधर तो सत्ताईस करने पड़ेंगे रिजर्व कैटेगरी में, और क्या नाम से ये सौ फिफ्टी फोर क्वेश्चन के नाम से वैसे करने पड़ेंगे थर्टी फाइव निकालने के बाद में। इस प्रकार से यहाँ पे सोशोलॉजी की जो कट ऑफ थी वो इस प्रकार से अपन ने यहाँ पे विवेचनात्मक रूप से यहाँ पे विस्तृत अध्ययन किया है दोस्तों। अपने चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और दोस्तों को शेयर कीजिए। दोस्तों मैं संबंधित एजुकेशनल से संबंधित समस्त वीडियो समय समय पर लाता रहूँगा दोस्तों। Thank you, धन्यवाद दोस्तों।